हेई वेलकाम बैक टूर चैनेल दोस्तो अचकी इस प्रिमाम बात काने वाल है हाउ डू सेट आप एप लोग कोई भी एप्लिकेशन और गेम को पास्वार्ट डालके लोग कर सकते हैं दोस्तो सबसे पहले इस डिबैस में सीकुर फोल्डर सेट आप करना होगा उसके बाद हम एप्लिकेशन लॉग कर पाएंगे इस फोल्डर को सेटप कारने के लिए सेटिंग्स में जाएए Settings open करने के बाद यहां साज बार पे Find करना है Secure Folder अब इस instruction पर क्लिक करके सीधा Secure Folder open कर सकते हैं या तो Phone Settings open करने के बाद Scroll Guard 2A नीची की और जाएए Next Security and Privacy उसके बाद More Security Settings दोस्तों यहां पर आपको एकदों उपर में Secure Folder देखने को मिल जाएगा Come to Secure Folder यहां Country बटम पर टैप करके Setup शुरू करेंगे दोस्तों Secure Folder एक्सेस करने के लिए Samsung Account एड़ करना पड़ेगा अगर आपके पास पहले से ही कोई Samsung Account है तो उसे Sign In कर लिजिए अगर नहीं है तो Mobile Number और Email ID डल के एक नए आड़ कर सकते हैं तो मेरे पास एक Samsung Account था मैं उसको एड़ कर लेता हूँ इसके बाद Samsung Account का All Terms and Condition एगर ना होगा One to Faster Way to Signing इसे Cancel कीजिए Permission for Secure Folder Next Continue करें दोस्तों Secure Folder Create हो रहा है Folder Radio ने में थोरा समय लगेगा तब तक integer कीजिए इस Folder को Protect करने के लिए Pin, Password और Pattern Lock Set कर सकते हैं मैं इन में से Pin Lock को चून लिया Pin डाले के बाद यहां Tick लगा के Continue करें Next Same Pin डालके Confirm कर दीजिए Turn On Reset with Samsung Account अगा Secure Folder का Password का भी भूल जाते हैं तो Samsung Account के जरे पासवाड रिसेट कर सकते हैं तो इसे Turn On कर दीजिए इसके अलबा Secure Folder एक्सेस करने के लिए Finger Pin Lock को भी Add कर सकते हैं Next Secure Folder के अंदर कुछ ऐसा Interface देखने को मिलेगा इसमें Photo, Video, Important Document Hide कर सकते हैं इसके साथ App Hide और Application पर Lock भी लगा सकते हैं इसे भी Features को उपएक करने से पहले मैं आपको कुछ Important Settings के उड़े बात है था हूँ यहां 3.0 लाइन पर टैप करके Settings में जाए यहां Lock Time में जाके Pin, Password या Pattern Set कर सकते हैं Auto Lock Secure Folder By Default, When Screen Turn Off Set रहाएगा इसे Change करके As Time I Leave an App Set कीजिए इससे क्या होगा? जैसे आप Secure Folder से बाहर जाएंगे यह तुरंत Lock हो जाएगा Notification and Data इसके अंदर साथ Notification Hide रहते हैं अगर आपको Notification चाहिए तो उसका Permission Allow कर सकते हैं Add Secure Folder to App Screen फोन की Home Screen पर जहां साड़े Apps रहते हैं वह आपे Secure Folder का आइकॉन दिखाई देगा उसको Height रख सकते हैं दोस्तो इसके अलबा Customize टेप में जाके इसका Name, Color और Icon Style चेंज कर सकते हैं App Lock Secure Folder के अंदर Game यह Application को बहुत असनी से Lock कर सकते हैं कोई भी Application Lock करने के लिए Plus आइकॉन पर टैप करना है फिर आपके सामने कहीं सरे Option आएगा Direct Play Store से एप डाउनलोड करके Lock कर सकते हैं Galaxy Store से गेम डाउनलोड करके Lock कर सकते हैं यह पिर जो एप्लिकेशन हमारे फोन में अलिडी इंस्टल किया हुआ है उसका Clone बना के Lock कर सकते हैं दोस्तो हमारे फोन में पहले से ही Amazon, Flipkart, Instagram, Snapchat और WhatsApp इंस्टल करके रहागा था आप इनसे भी एप्लिकेशन को Lock करेंगे यहां टिक लगाने के बाद Add करना है तो जैसे कि आप देख सकते हैं उनसे भी एप्लिकेशन सीकुर फोलर के अंदर इंस्टल हो चुका है दोस्तो उसके बाद Samsung के F-skin से उसका जो मेन एप्लिकेशन था उसे Uninstall कर दीजिए इस्टल के अंदर इस्टल किया हुआ है उसके एक सॉटकर्ट क्रेट करके एप लॉक फिचर्स उपएड कर सकते हैं सीकुर फोलर ओपन करने के बाद प्लास अगन पर टैप करके दूसरे कोई भी एप या गेम एड़ कर सकते हो उसके बाद जिस एप को होम स्कीन पर एड़ करना है उस पर टैप एंड होल करें फिर आपके समने एड़ टु होम का पॉप अप आएगा अब इसको होम स्कीन पर एड़ कर लिजिए इससे क्या होगा समसंग की जो मेन एप स्क्रीन है वहाँ पर एप्लिकेशन एड़ हो जाएगा हमने वार्ट सेप और एमाजन का स्वाट कार्ट क्रियेट कर लिया था आद में जब एप उपन करेंगे आपको पास्वाट डालना पड़ेगा तो दोस्तो इस तरीके से सिक्यूर फोल्डर के अंदर एप लॉक कर सकते हैं एप लॉक के अलबा इस डिवाइस का कहीं सरे हिडन सेटिंग्स और प्रब्रेंडेटर वीडियो अमारे चैनल पर अप्लोड किया हुआ है आप देख सकते हैं उमिद करते हों कि एप्लिकेसन लॉक काने का वीडियो आपको बहुत पसंद आये होगा तो इस वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल सबस्वेब करना ना भूले